नमस्कार, आज का वीडियो थोड़ा खास है। दरअसल हमारे सब्सक्राइबर एक दिनेश गर्ग जी ने पूछा था कि देवबन्द roorkee लाईन से कितना समय बचेगा और कितने किलोमीटर होगा, तो इसी पर बेस है वीडियो और इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखिएगा।
ये देखिए, ये हमने एक नक्शा बनाया है और इस नक्शे की मदद से हम समझेंगे इस रूट को। तो ये देखिए, ये देवबंद रेलवे स्टेशन है और अभी जो देवबंद से रुड़की लाइन बिछेगी उसको हमें समझना है कैसे बिछेगी। तो ये देखिए, देवबंद रेलवे स्टेशन है और ये इधर मुजफ्फरनगर की तरफ से आया हुआ रूट है, मेरठ मुजफ्फरनगर की तरफ से। वो हमने दिखाया नहीं है लेकिन मेन मेन दिखाया। तो ये देवबंद है, ये नीली लाइन जो आप देख रहे हैं ये सहारनपुर की ओर जाती है। ये देखिए, यहाँ सहारनपुर जंक्शन है और बीच में पड़ता है टपरी जंक्शन। तो आपको पता ही होगा टपरी जंक्शन से चार दिशाओं में रेलगाड़ियाँ जाती हैं। तो एक तो यही टपरी से यही देवबंद जाने वाली, और दूसरा ये सहारनपुर, और तीसरा ये नारंगी वाली लाइन जो देख रहे हैं आप संतरी रंग की, ये शामली जाती है। और एक बाईपास लाइन जाती है वो खान आलमपुरा यार्ड होते हुए हिंडन कैबिन से फिर ये इधर ये हरी वाली लाइन जो देख रहे हैं आप, ये रुड़की वाली लाइन है जो सहारनपुर जंक्शन से ही अलग होती है। और फिर ये यहाँ हिंडन कैबिन पर ये टपरी जंक्शन से लाइन मिल जाती है। मतलब जैसे कलिंग उत्कल एक्सप्रेस ट्रेन देवबंद से चलती है तो देवबंद से वह यह यहाँ आएगी टपरी जंक्शन पर, और फिर टपरी जंक्शन पर इस बाईपास लाइन से इस हिंडन कैबिन में मिल जाएगी, और हिंडन कैबिन से फिर ये रुड़की वाली लाइन पकड़ लेगी, और फिर ये आगे रुड़की आएगा, और फिर रुड़की से आगे लक्सर जंक्शन, लक्सर जंक्शन से फिर वही हरिद्वार वाली लाइन पकड़ लेगी वो, और यही लाइन फिर मुरादाबाद लखनऊ की दिशा में जाती है बरेली होते हुए। ठीक है, तो ये अभी फ़िलहाल इस ट्रेन्स जो हैं कुछ इस तरह चलती हैं। और जैसे कोई इंदौर देहरादून एक्सप्रेस है और बांद्रा देहरादून एक्सप्रेस है, वो देवबंद से चलती है और देवबंद से जाएगी वो सीधा सहारनपुर जंक्शन, और फिर सहारनपुर जंक्शन पर उसका होगा लोको रिवर्स, और फिर लोको रिवर्सल में लगभग आधा घंटा से ज़्यादा समय लग जाता है। फिर लोको रिवर्सल होने के बाद वह इस रुड़की वाली लाइन पकड़ेगी, फिर यहाँ से होते हुए जाएगी रुड़की, और फिर आगे लक्सर में मतलब कहीं भी जा सकती है, वही इस लाइन में मिल जाती है, मतलब इस ग्रीन वाली लाइन में समझा दिया हमने आपको। तो अभी बता देते हैं डिस्टेंस क्या क्या है। तो देवबंद से यदि आप टपरी होते हुए जाते हैं तो देवबंद से रुड़की की दूरी, अब देखिए देवबंद से ऐसे जाएगी ट्रेन, यहाँ टपरी जंक्शन से बाईपास लाइन से होते हुए, और फिर यहाँ रुड़की तक टोटल डिस्टेंस लगेगा लगभग उनसठ किलोमीटर, साठ किलोमीटर मान लीजिए, उनसठ किलोमीटर तय दूरी है, उनसठ किलोमीटर लगते हैं, और समय लगता है लगभग एक घंटा, वो भी एक्सप्रेस ट्रेन से, जैसे उत्कल एक्सप्रेस, जनशताब्दी एक्सप्रेस वगैरह हो गई, इनसे लगता है एक घंटा, तो लगभग एक घंटा लगता है। और यदि आप जाते हैं यहाँ से देव देहरादून एक्सप्रेस से तो वाया सहारनपुर, देवबंद से पहले आप जाएंगे सहारनपुर जंक्शन, मतलब आपकी जो ट्रेन है देहरादून एक्सप्रेस, बांद्रा देहरादून एक्सप्रेस, वो देवबंद से चलेगी और सीधा टपरी जंक्शन भी नहीं रुकेगी, यहाँ रुकेगी आपकी ट्रेन सहारनपुर जंक्शन। और सहारनपुर जंक्शन से फिर ये लोको रिवर्स में लगेगा लगभग आधा घंटा टाइम, तो उसी में लगभग एक डेढ़ पौने दो घंटा, या आप मान लेंगे दो घंटे मान के चलिए, मतलब वही लेट लपेट में कभी आउटर पर रोक देगा, इस वजह से मतलब दो घंटे मान लीजिए इतने लग जाते हैं। और यहाँ पे मतलब लोको रिवर्स करके फिर यहाँ से आपकी लाइन फिर हरी वाली लाइन पे, रुड़की वाली लाइन पे, फिर यहाँ आकर रुड़की मिलेगी। अब इस सबको हटा के तो डिस्टेंस मैंने बता दिया। अगर वाया आप जाते हैं टपरी टपरी हिंडन बाईपास लाइन से तो उनसठ किलोमीटर, और बाकी अब इधर से जाते हैं आप सहारनपुर होते हुए तो उनहत्तर किलोमीटर लगेंगे आपके। मतलब ट्रेन ऐसे जाएगी और सहारनपुर जाएगी और फिर यहाँ से ऐसे घूम के फिर यहाँ, और फिर अगर यहाँ से आते हैं आप टपरी से, टपरी हिंडन बाईपास से, तो ट्रेन आपकी यहाँ से चलेगी, फिर यहीं से इस बाईपास लाइन से घूम के चली जाएगी। ठीक है, चलो ये तो मैं समझा दिया। उनसठ किलोमीटर और उनहत्तर किलोमीटर, उनसठ kilometre via Tapri Hindon bypass line और वाया उनहत्तर किलोमीटर वाया सहारनपुर। तो ये हो गया इधर से। तो अब बचने के लिए एक रास्ता है इस नई लाइन। अब आते हैं मेन लाइन जो देवबंद रुड़की नई लाइन बिछेगी, ये बिछेगी तीस किलोमीटर, इसकी अभी निर्धारित नहीं किया गया है, तीस या अट्ठाईस, इन दोनों में से एक होगी। तो तीस किलोमीटर अभी दिखाया जा रहा है कि तीस किलोमीटर बिछेगी। तो ये देवबंद से सीधे या रुड़की ट्रेन सीधा यहाँ आकर रुकेगी, देवबंद से यहीं से घूम जाएगी। देखिए यहाँ से एक कर्व बनेगा और यहाँ रुड़की अगल बगल में ही आपको दिख ही रहा होगा साफ। तो देख लीजिए अब समय कितना लगेगा, वही लगभग एक्सप्रेस ट्रेन से अगर बीच में कोई स्टॉपेज ना हो तो लगेगा लगभग पंद्रह सोलह मिनट मान के चलिए। सौ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से यदि ट्रेन चलती है तो वही मतलब रुकने में और स्पीड डिक्रीज़ और इंक्रीज़ करने में वही टाइम लग जाएगा लगभग पंद्रह सोलह मिनट। और यदि बीच में स्टेशन हुए तो लगभग आधा घंटा मान के चलिए पैसेंजर ट्रेन के लिए। तो अब देख लीजिए ये या ये बेटर है या फिर यहाँ से यहाँ घूमते हुए इतना जाना पड़ पड़ेगा। तो तीस किलोमीटर आपके, तीस किलोमीटर में आपके यहीं आस पास में ही आपका ट्रैक बन जाएगा और तीस किलोमीटर में आप आराम से कैसे भी चल के जा सकते हैं। तो उनहत्तर किलोमीटर सहारनपुर के, सहारनपुर से जाने में लगता है और उनसठ किलोमीटर वाया टपरी। तो वही तो अगर ये बाईपास लाइन बिछ जाती है तो इस लाइन से ये फ़ायदा होगा कि अगर जो ये टपरी हिंडन बाईपास से यदि आप जाते थे तो आपके सीधे उनसठ किलोमीटर लगते थे यहाँ से जाने में, तो तीस किलोमीटर उसमें से घटा दीजिए, लगेंगे आपके उनतीस किलोमीटर वहाँ बच जाएंगे आपके, ठीक है, टपरी हिंडन बाईपास लाइन के। और यदि आप जाते थे इधर सहारनपुर होते हुए तो आपके वहाँ सीधे कितने बचेंगे, तीस उनतालीस किलोमीटर आपके वहाँ के बचेंगे, लगभग चालीस किलोमीटर आपके सहारनपुर जाने में जो जाया हो जाते थे लोको रिवर्सल में वो बचेंगे। तो इससे भी निर्धारित नहीं किया गया है कि कौन कौन सी ट्रेन इसमें घुमाई जाएंगी। ये भी पहले तो लाइन बिछ जाए वो बड़ी बात है ना। तो न्यूज़पेपर में पढ़ा था कि एक सौ अड़तीस करोड़ रुपए बजट आवंटित कर दिया गया है और काम भी चल रहा है। और कुछ लोग बता रहे हैं कि इधर काम भी चल रहा है, कहाँ पे, झबरेड़ा गांव के पास। तो आकर देखें कभी, अभी ज़रा हालत कुछ ऐसी चल रही है, पता ही होगा आपको देश में क्या हालत है, तो आकर देखेंगे। तो यही है, आपको बता दिया कि क्या क्या समय, कितना समय बचेगा, कितने समय की बचत होगी, स्पीड और दूरी भी बता दी और पूरा नक्शा बना करके। तो वीडियो को शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा। ऐसे वीडियो बनाते रहेंगे। तो ये वीडियो थोड़ा विस्तार से बनाया है समझाने के लिए आप लोगों को, यही समझाना था आपको। तो ये देखिए पूरा नक्शे के साथ आपको बनाकर दिखाया हमने, और आगे भी ऐसे वीडियो बनाते रहूँगा।